तो अगर दुनिया में सारे के सारे लोग एनलाइटन हो गए पूरी यूनिवर्स में, तो सब ख़त्म हो जाएगा। कौन नौकरी करेगा? कौन हमारे लिए होटल खोलेगा जिसमें हम पिज़्ज़ा खा सकते हैं? कौन से लोग हमारे लिए चाकर होंगे? हम मौज मस्ती कैसे करेंगे? इस क्वेश्चन का एक सिंपल आंसर ये है कि पूरी दुनिया हॉस्पिटल है और उसमें हम लोग भर्ती हैं मरीज़ की तरह। पूरी दुनिया अगर सेहतमंद हो जाए तो, तो लोग खुश रहेंगे। हमारा स्टेट ऑफ mind सफरिंग का स्टेट ऑफ mind है। बुखार, दर्द ये तो है ही, लेकिन इससे भी ज़्यादा एक गहरी सफरिंग है जिसको हम एंजॉय करते हैं, और वो है बोर्डम। पूरी दुनिया जब enlightended हो जाएगी तो दुनिया में वॉर नहीं होगी, दुनिया में एटम बॉम्ब्स नहीं बनेंगे, दुनिया में कोई भूखा नहीं रहेगा, दुनिया में क्या होगा हम और आप इमेजिन नहीं कर सकते। आज से हज़ार साल पहले किसी ने इमेजिन नहीं किया था कि हम लोग मोबाइल फ़ोन से बात करेंगे। आज है। क्यों है? क्योंकि किसी किसी बंदे का इंटरेस्ट था, बहुत गहरा इंटरेस्ट टेक्नोलॉजी में, पैसे में, फ्यूचर में। तो जब एक आदमी एनलाइटन हो जाता है तो ऐसा नहीं होता कि वो सब कुछ छोड़ छाड़ के भाग जाए, वो और ज़्यादा प्रैक्टिकल हो जाता है और ज़्यादा इंटरेस्टेड हो जाता है, और सबसे इंपॉर्टेंट वो आसपास की दुनिया में उसकी वजह से पॉजिटिव चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। नेचर चूज़ करती है माइंड्स एंड ब्रेन्स। मैंने आपको बताया ना, सेक्शन टू बी तीन चीज़ों का सेंटर है, कंसंट्रेशन, meditation एंड इंट्यूशन। ये उसी इंट्यूशन से दुनिया में डिस्कवरीज होती हैं। एक आइंस्टीन या एक स्टीव जॉब्स या एक कोई भी बिजनेसमैन इंटेलिजेंट कैसे होता है? उसका ब्रेन कहीं पर फोकस्ड होकर खोज रहा है, खोज रहा है, खोज रहा है, सोल्यूशन मिल गया। किसी ने खोज लिया है। अब अगले कहते हैं दस से पंद्रह सालों में या बीस सालों में ये जो कागज़ के नोट हैं ख़त्म हो जाएंगे, कोई यूज़ नहीं करेगा। बिटकॉइन चल रहे हैं अभी तो हम लोग इसको कंफ्यूज्ड हैं, क्या है, सही है, बड़ा कम है, ज़्यादा है, चोरी है, लेकिन बहुत जल्दी ऐसा हो जाएगा। मैं आपको पेमेंट कर रहा हूँ, एक बटन दबाया, आपके पास पेमेंट पहुँच गया, मुझे हाथ में कचरा नहीं उठाना, आपको उस कचरे को गिनना नहीं, नोट फटेगा नहीं। आज से सौ साल पहले या शायद और पहले कागज़ के नोटों की डिस्कवरी हुई थी। किसी ने तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सोचा है। तो जो वो ब्रेन है उसका स्टेट जैसे जैसे इंटेलिजेंट होते जाता है वैसे वैसे प्रॉब्लम्स दिखती हैं, उनका सोल्यूशन दिखता है। और जब आदमी अनइंटेलिजेंट होता है या अनइनलाइटेंड होता है तो उसको प्रॉब्लम दिखती है और उससे भागने का मन करता है, शराब पीने का मन करता है, सोने का मन करता है, लड़ाई करने का मन करता है।
दुनिया में जब हर कोई इनलाइटेंड हो जाएगा तो हर कोई खुश रह पाएगा, हर कोई meditation में जा पाएगा, कोई भी आदमी मरेगा नहीं। क्या मतलब है मरेगा नहीं? हम लोग जैसे सोते हैं ऐसे ही सोएगा, उसको पता रहेगा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। हर आदमी हर दूसरे आदमी को साथ, आज मैं अपने परदादा को नहीं जानता, लेकिन जो आदमी एनलाइटन हो जाएगा वो अपने परदादा, उसके परदादा, सबको कृष्ण ने यही कहा था, अर्जुन मैं अपने सारे जन्मों को जानता हूँ, मैं तुम्हारे सारे जन्मों को जानता हूँ, तुम नहीं जानते। ये एग्जैक्ट स्टेटमेंट थे कृष्ण के अर्जुन को कि मैंने ये गीता का ज्ञान सूरज को दिया, सूरज मेरा डिसाइपल था। मैं जितने भी जन्म आज तक ले चुका हूँ वो सब मैं जानता हूँ। मुझे ठीक ऐसे याद है जैसे तुम्हें कल का दिन याद है, सोने से पहले का दिन तुम्हें याद तो है ना, कल उठे थे, कल क्या खाया था, कल किससे मिला था। ऐसे मुझे अपना आखिरी जन्म याद है। उसके बाद कोई सफ़र नहीं करेगा मौत से। एक बार हमारी जन्मों की मेमोरी हमारे हाथ में आ गई तो हमारी लाइफ ऐसे हो जाएगी, लाइफ और डेथ जैसे दिन और रात, सोए उठे, कोई सफरिंग नहीं होगी, कोई किसी को बिलक बिलक कर मिस नहीं करेगा। आज हम सब एक ऐसे जेल में हैं कि कुछ ना चाहे तब भी रोना पड़ेगा और हर किसी को रोना पड़ेगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये दुनिया एक हॉस्पिटल है, बदबूदार हॉस्पिटल, और उसमें हम ढेर सारी बीमारियों से ग्रसित हैं। एनलाइटेंड होने का मतलब ये नहीं कि आदमी छोड़कर गायब हो जाएगा। एनलाइटन मतलब he will be a solution to himself and the whole world. दुनिया में प्रॉब्लम नहीं बचेगी।
दोस्तों, spirituality को पूरी डेप्थ में समझने के लिए जिनों का बेसिक और एडवांस कोर्स है। Business को, रीड हेस्टिंग्स को, अमेजॉन को, जेफ बेजोस को, इस तरह के ढेरों Business मास्टर्स को समझने के लिए है WBX। अगर डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं लाइफ में, छोटे और बड़े किसी भी तरह के डिसीजंस, उसके लिए है BDM। अपने ब्रह्मचर्य को सधने के लिए SPMT, बच्चों को समझने के लिए, उनको बहुत खूबसूरत तरीके से बड़ा करने के लिए है SPPT। और अपने रिश्तों में खूबसूरती लाने के लिए, अपने बिलवेड के और नज़दीक आने के लिए LIMITLESS। ये WhatsApp का नंबर है, इस पर WhatsApp करके सारे courses की जानकारी एक साथ ले लीजिए।